Hey guys, welcome to technical flight. तो दोस्तों, amazon से शॉपिंग करते हुए मुझे बहुत टाइम हो गया है, लेकिन आज तक कभी भी मुझे amazon ने कोई भी चेक नहीं भेजा है। और बहुत ही स्ट्रेंज बात है कि आज मेरे को ये डिलीवर हुआ है amazon की तरफ से चेक, और जो बैंक है वो है Deutsche Bank. अब बैंक कोई भी हो सकता है, लेकिन चेक आता है कुछ इस तरीके का। ये एक पेपर है और जो ये पेपर है ये तीन फोल्ड में है एक्चुअली। सबसे नीचे चेक है लगा हुआ, फिर बीच में कुछ और डिटेल्स हैं, और ये जो पहला पेज है वो ये है। तो कहीं पे भी एक्चुअली बहुत ज़्यादा क्लियर भी नहीं है कि ये आया कहाँ से है, क्या है। लेकिन अगर आप इस चेक के सबसे नीचे देखें तो आपको यहाँ पे दिखेगा Amazon seller services private limited. तो ये बेसिकली थोड़ा सा मैंने और समझा इस चीज़ को, तो ये एक रिफंड है बेसिकली जो कि amazon ने मुझे भेजा है। अगर आप कोई प्रोडक्ट मंगाते हैं amazon से और उसको आप रिटर्न कर देते हैं तो ये फिर आपको इस तरीके का चेक इशू होता है amazon की तरफ से। लेकिन ये इतने सालों में पहली बार ऐसा हो रहा है कि amazon रिफ़ंड कर रहा है मुझे बिना बताए चेक के थ्रू। ये काफ़ी स्ट्रेंज बात है। तो इसका जब मैंने पता किया थोड़ा सा और जब मैंने amazon में बात करी तो मुझे ये समझ में आया है ये चेक आपको उस केस में मिलता है जब आपने कोई सामान amazon से मंगाया हो उसकी, और जो पेमेंट है आपने कैश में की हो या फिर डिलीवरी के टाइम पे आपने क्यूआर कोड उनका स्कैन करके पेमेंट की हो, तो at the time of the delivery अगर आपकी पेमेंट किसी भी तरीके से हुई है तो उनके पास एक्चुअली ये पता नहीं होता है कि आपको पैसे रिफंड कैसे करने हैं। उस केस में जो है बैंक की तरफ से एक ऑटोमेटिक चेक जो है आपको इनिशिएट हो जाता है रिफंड के तौर पर। अब नॉर्मली क्या है कि amazon आपके बैंक अकाउंट में भी क्रेडिट कर सकती है, लेकिन अगर आपके amazon के अकाउंट में एक से ज़्यादा अकाउंट्स हैं तो इवन amazon को भी समझ में नहीं आता है कि किस अकाउंट में उसको क्रेडिट करना है। तो इसीलिए जो है आपको ये एक चेक इशू हो जाता है। अगर वो आपके नाम पे है तो आप अपने बैंक में जाएँ, उसे डिपॉजिट कर दीजिए। जिस तरीके से आप नॉर्मली कोई भी चेक को अपने बैंक में जाके ड्रॉप बॉक्स में डालते हैं और फिर वो एग्जीक्यूट होता है, प्रोसेसिंग होता है और आपके अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो जाता है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि जब हम बनाते हैं अपना amazon का अकाउंट तो किसी भी नाम से बना लेते हैं, घर में किसी के भी नाम से होता है और उसी से कई बार शॉपिंग चल रही होती है और वहाँ पे भी हम लोग कई बार जो है पूरा नाम नहीं देते हैं। तो आपको जिस भी नाम से अकाउंट बना हुआ है नॉर्मली उसी नाम से आपको ये चेक आएगा। अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे जो नाम है सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट नेम लिखा हुआ आया हुआ है और जो बैंक अकाउंट में जो नाम है वो सरनेम के साथ में है। तो ऐसे में क्या हुआ कि ये जो चेक है ये आपका क्रेडिट नहीं हो पाएगा। तो अगर आपका नाम एकदम सही तरीके से आया हुआ है तो, तो आप अपने बैंक में जाके इसको डिपॉजिट करा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर आपके नाम में मिसमैच है तो फिर आपको amazon कॉल सेंटर में बात करनी होगी, और अगर आपकी बात हो जाती है तो बेस्ट पॉसिबल ये है कि आप उनको बता दें कि आपका कौन सा अकाउंट नंबर है जिसमें कि वो आपके पैसे क्रेडिट कर सकते हैं, और एट द सेम टाइम वो इस चेक को कैंसिल कर देंगे और आपके जिस भी आपको बैंक अकाउंट में अपने पैसे डलवाने हैं उसमें आप डलवा सकते हैं, ऑन द स्पॉट ही काम हो जाएगा। तो ये सबसे ईजीएस्ट वे है। बाकी ये है कि भाई वो चेक तो आपको दोबारा भी इशू कर सकते हैं आपके सही नाम के साथ में, लेकिन वो एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो आप घबराएं ना बिल्कुल भी अगर आपके पास भी amazon की तरफ से इस तरह का चेक आता है, आप amazon से बात करिए और इसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा।